सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। Class tenth NCERT mathematics exercise 1.3। देखिए, इसका इंट्रोडक्शन हमने पढ़ा दिया था कि कोई भी नंबर रेशनल और कब Irrational होता है, इसको हम समझा चुके थे। तो इसका इंट्रोडक्शन वाला जो वीडियो है ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। उसमें अगर किसी नंबर को हम, उसमें था rationality, irrationality of the irrational number, कोई नंबर अपरिमेय संख्या अपरिमेय कब होती है, ये हमने बता दिया था। अब उसको दोबारा समझाएंगे तो पूरा वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए वो वीडियो पहले देखेंगे तभी ये एक्सरसाइज समझ में आएगी, अदरवाइज नहीं आएगी, बोले तो नहीं आएगी सच में, बाई गॉड, मतलब पकड़ में आ नहीं रहा, ये पहने है ना, चलिए सही कह रहा हूँ। तो हम डायरेक्ट EXERCISE 1.3 का पहला क्वेश्चन लेके चलते हैं, ठीक है। देखिए, कोई भी नंबर अगर आपको Irrational प्रूव करना है, अपरिमेय प्रूव करना है, तो हमने आपको कॉन्ट्रडिक्शन मेथड बताया था कि आप उस नंबर को रेशनल मान लेंगे कि भैया वो Irrational नहीं है, रेशनल है, वो परिमेय है, और बाद में कोई ऐसी ऐसी बात कह देंगे कि वो आपको अपने आप वो रेशनल हो जाएगी, मतलब ये विरोधाभास हो जाएगा, उसको कॉन्ट्रडिक्शन कहते हैं, विरोधाभास। तो इसमें रूट टू, रूट थ्री और कुछ क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन डिस्कस किए थे और उसको हमने एक्सप्लेन किया था। प्लीज़ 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 उसको ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। जैसे आपको कहा गया प्रूव करिए कि रूट फाइव एक Irrational number है, रूट फाइव अपरिमेय संख्या है। क्या तरीका होता है, हम पहले मान लेते हैं कि let root five is a rational number. हम मान लेते हैं कि रूट फाइव एक रेशनल नंबर है, यानी माना रूट फाइव परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। ये हमने माना है कि रूट फाइव एक परिमेय, एक परिमेय संख्या है, मान लिया। कह रहा है Irrational है, हमने कहा नहीं, नहीं रेशनल है, तो यानी कि इसका मतलब क्या होता हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि रूट फाइव को आप ए अपान बी के फॉर्म में ले सकते हैं, है ना। जहां ए क्या, ए और बी क्या है, ए और बी हैं इंटीजर को प्राइम नंबर्स, याद करिए A and B are co prime numbers, co prime numbers, यानी ए और बी सह अभाज्य संख्याएं हैं, सह अभाज्य संख्याएं हैं और बी इक्वल टू जीरो नहीं है। देखो को प्राइम नंबर का मतलब क्या होता है ये भी बताया जा चुका है। सह अभाज्य संख्याएं या को प्राइम वो होती हैं जो संख्याएं वन के अलावा आपस में किसी से नहीं करती, यानी कि ये और ये केवल वन से कटेंगी। जैसे कहीं पर मान लिया तीन बटे पाँच लिखा हो तो ये तो केवल वन से काट सकते हो आप, यानी मैंने पाँच बटे छः लिखा हो तो केवल वन से काट सकते हो। पाँच और छः दोनों संख्या किसी एक संख्या से कटेगी, वो आपकी केवल वन है, तो उसको को प्राइम नंबर कहते हैं, ठीक है। अब देखो तरीका क्या होता है, <clears throat> इसके बाद हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो क्या आता है, रूट फाइव B is equal to A, इसको स्क्वायरिंग कर दो तो five B square is equal to A square, यानी कि B square is equal to क्या होगा, ए स्क्वायर अपान फाइव। समझने की कोशिश करो, ए स्क्वायर को जब फाइव से आपने डिवाइड किया तो एक नंबर आया। भाई ए और बी नंबर है ना, इंटीजर्स है ना आपके, पूर्णांक है ना। तो जब आपने ए स्क्वायर को फाइव से डिवाइड किया तो एक इंटीजर आया, इंटीजर का स्क्वायर भी तो नंबर ही होगा। इसका मतलब ए स्क्वायर फाइव से डिवाइड हो रहा है। इसका मतलब क्या होता है, <clears throat> this shows that, this shows that, इसके पहले वीडियो में हमने बताया सब कि A square is divided by five, या ऐसे ना लिखिए, this shows that five divides A square, five divides A square, यानी फाइव ए स्क्वायर को डिवाइड करता है। और एक थ्योरम हमने बताई थी कि अगर ए स्क्वायर को फाइव डिवाइड कर रहा है, किसी नंबर के स्क्वायर को ये संख्या डिवाइड कर रही है, तो उस संख्या को भी वो डिवाइड करेगी। इसका मतलब ये होता है कि five divides A also, five A को भी भाग करेगा, यानी फाइव ए स्क्वायर को या फाइव ए स्क्वायर से भाज्य है। इसको हिंदी में लिख लेंगे कि फाइव ए स्क्वायर से भाज्य है या फाइव ए स्क्वायर को भाग कर देता है, काट देता है, तो फाइव ए को भी काट देगा। इसका मतलब यह हुआ कि आप ए को फाइव से भी डिवाइड कर सकते हैं। जब आप ए को फाइव से डिवाइड करोगे तो कोई नंबर आएगा ना, उस नंबर को मैंने मान लिया सी है, ये लेट हमने माना कि भाई ये नंबर क्या आ रहा है, सी है, तो ए को क्या ले सकते हैं, फाइव सी। पहला सेकेंड इक्वेशन इसको डालो, ए को फाइव सी लिखा ना। अब ए की वैल्यू उठाओ <clears throat> और इक्वेशन नंबर टू में रख दो, टू में रख दो या वन में रख दो, कहीं भी रख दो। Putting the value of A, putting A in equation one, इसको वन लिखिएगा, टू तो उधर पड़ा हुआ है, वन में रख दो, है ना। तो रख के देखते हैं हम, जब वन में रखोगे तो क्या आएगा, B square is equal to A का मान रखोगे फाइव, तो ये आएगा आपका twenty five C square upon five, five five cut जाएगा, तो यानी कि B square is equal to five C square. तो तो C square is equal to क्या होगा, बी स्क्वायर अपान फाइव। समझिएगा, जब आपने बी स्क्वायर को फाइव से डिवाइड किया, जब आपने बी स्क्वायर को पाँच से डिवाइड किया, भाग किया, तो कोई संख्या आ गई। इसका मतलब ये हुआ कि बी स्क्वायर पाँच से डिवाइड हो जाता है, और हमने कहा है अगर कोई स्क्वायर नंबर पाँच से डिवाइड हो रहा है तो वो नंबर भी पाँच से डिवाइड होगा। मतलब इसमें इसे ये क्या शो कर रहा है, this shows that, this shows that, इससे ये निष्कर्ष निकलता है कि five divides B square, कि पांच बी स्क्वायर को भाग कर देता है, हिंदी में बोलता जा रहा हूं मैं, तो इसका मतलब ये होता है कि five divides A also, sorry B also, यानी पांच बी को भी डिवाइड करेगा। अगर बी स्क्वायर को पांच डिवाइड किया तभी तो कोई नंबर आया ना, सी एक नंबर है ना, तो यानी किसी नंबर को फाइव से डिवाइड कर रहे हो, कोई नंबर आ रहा है, पूरा का पूरा नंबर आ रहा है तभी तो आएगा, जब पूरा पूरा कट जाएगा। तो यानी कि फाइव जो है बी स्क्वायर को भाग कर देता है, और हमारी थ्योरम कहती है कि अगर फाइव बी स्क्वायर को डिवाइड करेगा तो फाइव बी को भी करेगा, तो बी को भी करेगा मतलब, मतलब फाइव, जब हम बी को फाइव से डिवाइड करेंगे तो एक नंबर कोई डी आएगा, लेट माना हमने, ये नाना नहीं है माना है, तो यानी कि बी बराबर क्या होगा फाइव डी। अब जरा इन तीनों दोनों इक्वेशंस को देखो, by equation three and two and equation two and three, B बराबर फाइव डी लिख रहे हो और ए बराबर फाइव सी लिख रहे हो, तो अगर इसका आप महत्तम समापवर्तक निकालोगे तो फाइव आएगा ना। क्या मतलब हुआ? मतलब अगर महत्तम समापवर्तक एच सी एफ फाइव आ रहा है, मतलब ये जो नंबर आप ए अपान बी लिख रहे हो ना, ये दोनों फाइव से कट जाएंगे ना, क्योंकि ए भी फाइव से कट रहा है और बी भी फाइव से कट रहा है। और आपने माना क्या था? आपने माना था जो ए और बी नंबर हैं वो वन के अलावा किसी से नहीं कटेंगे, तो it is contradiction, it is contradiction. इसी को कॉन्ट्राडिक्शन कहते हैं। कहेंगे यह विरोधाभास है, यह विरोधाभास, विरोधाभास है। क्या विरोधाभास है? आपने रूट फाइव को क्या माना था? एक रेशनल नंबर माना था, परिमेय माना था। इट मीन्स ये गलत हो गया, यानी root five is not rational, not rational, it is irrational, it is irrational number. यानी कि रूट फाइव एक परिमेय संख्या नहीं है, ये एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है, आप लिख देंगे कि रूट फाइव अपरिमेय संख्या है, यानी हमने जो माना था वो गलत माना था। समझ में आ गई बात? तो सिंगल सिंगल संख्याओं का हमने root five, root three, root two, root seven, root eight तो नहीं कहेंगे क्योंकि एट में रूट टू आ ही जाता है। जो जीरो से लेकर के जो भी प्राइम नंबर्स हैं उनका रूट आप इस मेथड से लगा सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है कि three plus root two root five को Irrational निकालो। देखिए अगर सिंगल सिंगल नंबर होगा root two, root three, root five, root seven, तो हम उस तरीके से निकालेंगे। ठीक है, यहाँ पर रूट फाइव Irrational है, प्रूफ कर चुके हैं, ये मान के हम चलेंगे, लेकिन प्रूफ यहाँ पर कॉन्ट्रडिक्शन मेथड ही होगा। क्या तरीका होता है इसे सोल्यूशन निकालने का? क्या हम इसको रेशनल मान लेते हैं। Let three plus two root five is a rational number.
क्या माना कि थ्री प्लस रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, यानी ये कैसी संख्या है, पर लेट माने माना होता है और इसमें मतलब परिमेय संख्या है, ठीक है। मतलब क्या हुआ, मतलब थ्री प्लस टू रूट फाइव को क्या लिखा जा सकता है, ए अपान बी के फॉर्म में लिखा जा सकता है, यही आप कह रहे हो ना। तो ए और बी क्या है, A and B are co prime numbers, co prime numbers. A और बी सह अभाज्य संख्याएं हैं, सह अभाज्य संख्याएं हैं, ठीक है, और बी जीरो नहीं है। देखो ये को प्राइम नंबर जो होता है ना, जनरली ये भाषा बुक में नहीं लिखी होती है, उस, उसमें लिखा होगा A and B are the numbers having no common factor other than one, एक के अलावा इसका कोई भी गुणनखंड नहीं होगा, तो उसी का तो दूसरा नाम को प्राइम नंबर होता है, ठीक है। अच्छा, यानी कि ये किसी और से नहीं कर सकती। खैर, अब ऐसा करो कि रूट फाइव Irrational है, आप प्रूफ कर चुके हैं, रूट फाइव अपरिमेय है, इसको पी अपान क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सकता है, तो इसको अकेला कर दो, तो two root five is equal to क्या होगा, a upon b minus three, यानी कि two root five is equal to a minus three b upon b, LCM ले लिया हमने, तो रूट फाइव की वैल्यू क्या हो जाएगी, a minus three b upon two b. जरा समझिएगा, ए और बी नंबर्स है ना, तो जब आप यहाँ नंबर लिखोगे तो यहाँ भी नीचे कुछ नंबर आएगा, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ऊपर लिखोगे तो यहाँ भी कुछ नंबर आएगा, तो नंबर बटे नंबर यानी ये रेशनल हुआ कि नहीं हुआ, ये परिमेय हुआ कि नहीं हुआ। और ये भाई साहब कैसे हैं, Irrational, तो भैया Irrational किसी रेशनल के इक्वल नहीं हो सकता, तो आप लिखेंगे here root five is irrational, यानी रूट फाइव कैसी संख्या है, अपरिमेय है, अपरिमेय संख्या है, और a minus three b upon two b जो है is rational, ये एक परिमेय संख्या है। भाई एक नंबर आपने माना है ना, ए बी नंबर है, तो ये भी तो नंबर ही आएंगे ना, कुछ कोई संख्या आएगी ना। So root five can not be equal to a minus three b upon two b, ये इक्वल नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। रेशनल Irrational के कैसे इक्वल हो सकता है, इसको पी अपान क्यू लिख नहीं सकते, इसको लिखा हुआ है, इसका मतलब हमने जो बताया वो कॉन्ट्राडिक्शन है, तो लिखेंगे it is contradiction, so it is contradiction, ठीक है। इसको नोट कर लीजिएगा, यहां लिखेंगे, आप लिखेंगे so it is contradiction, it is कॉन्ट्राडिक्शन, यानी ये विरोधाभास है, विरोधाभास है। क्या विरोधाभास है भाई? क्योंकि आपने इसको रेशनल माना था ना, it means three plus root five is not, is not rational, यानी ये परिमेय नहीं है, रेशनल ये परिमेय नहीं है, परिमेय नहीं है। समझ में बात? अब परिमेय नहीं है तो क्या होगा, अपरिमेय हो जाएगी। इसी तरीके सबको लगाना है। सिंगल नंबर आएगा तो तरीका जो हमने बताया, अगर डबल नंबर होंगे तो इसी तरीके से आप लगाएंगे, ठीक है, नोट करिए। अब थर्ड का फर्स्ट पार्ट कह रहा है कि वन बाय रूट टू बताओ क्या है, परिमेय है अपरिमेय? अपरिमेय बताओ, ये Irrational है। वही तरीका हमने क्या मान लिया कि लेट, देखो ये सिंगल टर्म नहीं, वन बाय रूट टू है, हमने रूट टू प्रूव किया था, हमने मान लिया let one by root two is a rational number, rational number, यानी कि वन बाय रूट टू कैसी संख्या है, परिमेय संख्या है, ये हमने मान लिया, ठीक है। यानी कि मतलब क्या हुआ कि वन बाय रूट टू को लिख सकते हैं। अच्छा, रूट टू अकेला कैसा संख्या है, कैसी संख्या है, Irrational है, प्रूव कर चुके हैं आप, ठीक है। तो वन बाय रूट टू को क्या लिख सकते हैं, ए अपान बी, जहां ए और बी क्या है, where A and B are co prime numbers, co prime numbers, यानी कि ए और बी सह अभाज्य संख्याएं हैं, अभाज्य संख्याएं हैं और बी इक्वल टू जीरो नहीं है, है ना। इसका मतलब अगर मैं उल्टा कर दूं तो रूट टू बराबर बी अपान ए हो जाएगा। जरा समझिएगा, अगर ए अपान बी आपका रेशनल है, यानी कि ए अपान बी मान लिया थ्री अपान टू है, तो भैया उल्टा करोगे तब भी तो रेशनल होगा, तो बी अपान ए भी तो रेशनल होगा, ये भी तो परिमेय होगा। और रूट टू कैसा है, अपरिमेय है, तो ये इक्वल नहीं हो सकते ना। तो आप लिखेंगे हियर, यहाँ b upon a is rational, b upon a कैसा नंबर है, परिमेय संख्या है, है कि नहीं है भाई। अगर आपका, आपने इसको थ्री अपान टू निकाल दिया तो उल्टा करोगे तो टू अपान थ्री आएगा ना। और रूट टू कैसा है, रूट टू इज Irrational, ये हम प्रूव कर चुके हैं कि यह अपरिमेय संख्या होती है, अपरिमेय है। तो इसका मतलब क्या होता है, ये दोनों इक्वल नहीं हो सकते। सो रूट टू जो है ना वो A upon B upon A के इक्वल नहीं हो सकता। It is contradiction, it is contradiction, ये हमारा कॉन्ट्राडिक्शन है, मतलब ये विरोधाभास है। ये क्या है, विरोधाभास है। और विरोध है किस चीज का, विरोध ये है कि आपने वन बाय रूट टू को क्या माना था, रेशनल माना था ना। So one by root two is not rational, not rational या Irrational कह दो। अतः वन बाय रूट टू क्या नहीं है, परिमेय नहीं है, है ना, हिंदी में लिख लेंगे ना, परिमेय नहीं है। तो ये आपका अगर अकेला आएगा, जैसे रूट टू होता, रूट थ्री होता, तब तो वो मेथड लगाएंगे जो अभी हमने बताया, ऐसे में यही तरीका आप लगा देंगे, ठीक है, इट इज फर्स्ट पार्ट। अब इस सेवन रूट फाइव के लिए कह रहे हैं भैया बताओ ये रेशनल है कि नहीं है। फिर वही तरीका कि आपने माना कि let seven root five is rational, हम बार बार नहीं लिखेंगे लैंग्वेज, लैंग्वेज लिख चुके हैं। तो सेवन बाय रूट फाइव को क्या ले सकते हैं, ए अपान बी लिख सकते हैं, और ए और बी क्या है, को प्राइम नंबर्स हैं। तो यहाँ पर रूट फाइव की वैल्यू क्या निकलेगी, ए अपान सेवन बी। ये रेशनल है कि नहीं है, है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ लिखेंगे हियर से a upon seven b is rational, यानी ये परिमेय लैंग्वेज हम लिख चुके हैं इसलिए बार बार नहीं लिख रहे हैं, यानी ये परिमेय है और रूट फाइव कैसी है, इज Irrational, ये अपरिमेय है, तो इसलिए आपस में इक्वल हो नहीं सकते ना। So root five can not be equal to a by seven b, it is contradiction, it is contradiction, यही तो विरोधाभास है, ये विरोधाभास है। और विरोधाभास है क्या कि भाई आपने इसको रेशनल माना था, so seven root five, so माने इसलिए is not rational, not rational, यानी ये परिमेय संख्या नहीं है, परिमेय नहीं है। अगर परिमेय नहीं है तो अपरिमेय है, Irrational है। नॉट रेशनल बोले तो Irrational, बात वही हम कह रहे हैं, ठीक है। तो this is second part, same method से थर्ड हम करेंगे। लैंग्वेज कुछ भी कुछ भी नहीं लिखेंगे हम, ये कंट्रा पंट्रा डिक्शन कुछ नहीं लिखेंगे, मैं केवल समझा दे रहा हूँ, ठीक है। लैंग्वेज पूरी वही उतार के लिख देंगे, और ऐसा नहीं कहेंगे हम नहीं लिखेंगे कंट्रा पंट्रा <laughs> आपको लिखना पड़ेगा। सिक्स प्लस रूट थ्री है ना third part, six plus root three को हम क्या मानेंगे कि रेशनल है, इसको ए अपान बी के रूप में लिखेंगे और रूट थ्री को अकेला कर देंगे तो a upon b minus six आएगा, root three is equal to a minus six b upon b. आप कहेंगे ये रेशनल है, ये Irrational है, ये दोनों इक्वल नहीं हो सकते हैं, इसलिए कॉन्ट्राडिक्शन है, अतः यह रेशनल नंबर नहीं है, ठीक है। तो ये EXERCISE 1.3 के कुछ क्वेश्चन है। इन क्वेश्चंस को हम इंट्रोडक्टरी क्लास जो हमने लिया था उसमें भी मर्ज कर सकते थे, जानबूझ करके हमने कहा लंबा वीडियो हो जाएगा तो हमने नहीं किया था, इसको आप कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट वीडियो की होगी, बहुत छोटा सा वीडियो है, दो क्वेश्चन उसमें है, तो वो इंट्रोडक्टिव इंट्रोडक्टिव होकर सब एक साथ बताया जाएगा। अगर आपको लगे कि ये वीडियो आपके लिए लाभदायक है तो इसे आप शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और तब तक हम गुड नाइट करके सोने जा रहे हैं। Good night.